इस वीडियो में भी मैंने iQoo Z3 के के बारे में सारी चीज़ बता दिया है। 120 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ two twenty thousand eight hundred something उसकी Price है और ऑनलाइन बुकिंग भी स्टार्ट हो चुकी है, आप ऑनलाइन कर भी सकते हो। तो सारी चीज़ आप जान लो, वहाँ पे और भी बहुत ऐसे दमदार फीचर्स हैं जो जान के बहुत ज़्यादा खुशी होगी। मैं आगे की वीडियो में बता रहा हूँ, तब तक आप लोग देख लीजिए।
मैं सिर्फ आपको यहाँ पे specification और Price के लिए बात करूँगा कि हालांकि ये लॉन्च हुआ है तो कैसे लॉन्च हुआ है या फिर किस जगह पे लॉन्च हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसके डिटेल्स में आपको बता रहा हूँ कि अगर मैं भारत में लॉन्च होने वाला iQoo Z3 चीनी वेरिएंट के समान हो सकता है। ये फ़ोन iQOO 1.0 के लिए एंड्रॉयड 11 पर ऑपरेटिंग सिस्टम पर चलेगा। फ़ोन में अगर डिस्प्ले के लिए बात करूंगा तो 6.58 इंच का फुल एच डी प्लस display है। अभी एल सी डी डिस्प्ले दिया गया है जिसके साथ 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है और 90.61 स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है और एक्सेप्ट रेशियो 20.29 एक्सेप्ट रेशियो आपको मिलेगा एच डी आर रिपोर्ट के हिसाब से। यहाँ फ़ोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 768 processor से है और जिसके साथ एड्रेनो 620 जी पी यू और eight G B L P D D R X RAM और two hundred fifty six G B U F S two point two storage दी गई है। इसमें आप माइक्रो एस डी कार्ड के जरिए वन टी बी तक स्टोरेज बढ़ा सकते हैं। अगर मैं कैमरे के लिए बात करूं तो इसमें ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप दिया गया है जिसका आपको 64 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा है, 2.2 का अपर्चर के साथ 8 मेगापिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दिया हुआ है, 2 मेगापिक्सल्स का कैमरा शामिल है। सेल्फी और वीडियो कॉलिंग के लिए आपको 16 मेगापिक्सल्स का प्राइमरी कैमरा दे रखा है, मतलब 16 मेगापिक्सल्स का कैमरा दिया हुआ है जो कि नॉच के साथ लगा हुआ है। अब अगर मैं बात करूं इसके बैटरी के लिए तो बैटरी यहाँ पे 4400 एम एच की बैटरी दी गई है जिसके साथ 55 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं Price के लिए इसके बात करूं तो Price आपको लगभग लगभग ये अठारह हज़ार नौ सौ रुपये है लगभग, जो फिलहाल जो चीन में लॉन्च हुआ है उसकी Price बता रहा हूँ 128 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। मतलब अगर one twenty, one twenty, sorry, one twenty hertz refresh rate बहुत ही कमाल का फीचर्स होता है दोस्तों। तो अठारह हज़ार नौ सौ रुपये में तो बहुत कुछ आपको दे के जाएगा। आपको क्लाउड, ऑक्सीजन, डीप स्पेस और नेबला कलर का ऑप्शन खरीदने को मिलेगा। वहीं इंडिया में ये भी कलर ऑप्शन पेश आ सकता है, मतलब कलर तो सेम है, Price का ऊपर नीचे हो सकता हो, हो सकता हो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के बजाय आपको 90 मिल सके, लेकिन Price हो सकता हो कम हो। लेकिन फिलहाल के लिए जेड थ्री, सॉरी, जो iQoo Z3 है फ़ोन है 18,900 में बहुत ही आसानी आप ऑनलाइन बुक करा के आप मंगा भी सकते हो। लेकिन इंडिया में फ़िलहाल ये लॉन्च डेट कंफर्म नहीं किया है। उम्मीद किया जा रहा है कि ये जून के मिड में या फिर फर्स्ट सेकेंड थर्ड में आपको देखने को मिल जाएगा अपने इंडिया में। बस दोस्तों वीडियो यहीं तक की थी। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, Share करना और अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ आप Subscribe ज़रूर कर लेना यार। अभी के लिए जय हिंद।